आखिर एजाज खान के बीच ऐसा क्या वुआ सगाई के बाद इनकी शादी की खवरे और फिर अवचानक से इनकी ब्रेकडियों की खवरे के ओने लगी एजाज के साथ अपनी शादी को लेकर पवित्र पौनिया ने ऐसा वियान क्यों दिया जिया टीवी के पॉपनर कप लेजाज खान और पवित्रा पुनिया के ब्रेक अप की खबरे इन दिनों जोरो शोरो से चल रही है और इसी खबरों पर दोनों ने अपने तरीके से डियक्ट भी किया है लेकिन पवित्रा पुनिया ने एक तरह से साफ कर दिया है क्यों अभी शादी नहीं करने जा रही जिसके बाद लोग और ये कयास लगाने लग गये हैं कि क्या अब इनके बीच का रिष्टा कहीं टूटने के एक अगार पर तो नहीं है बिग बॉस जन्द 14 से दोनों एक दूसरे के करीब आये थे और इसके बाद ऐसी खवरे थी विए एक दूसरे के परिवारों से भी मिले और शादी करने की प्लैनिंग करने लग गये थे लेकिन अब अचानक से इनके ब्रेक अफ की खवरे आने शुरू हो गई है हलाकि पवित्रा ने सीधे तोर पर मना तो नहीं किया है लेकिन उनके जवाब से काफी कुछ साफ होता दिख रहा है जी हां कुछ मीडियो रिपोर्ट्स की माने तो एक एंटेटेन्मेंट चैनल को दिये अपने ट्रिव्यू में पवित्रा ने कहा कि उनके प्रेविसी का सम्मान किया जाना चाहिए शादी को लेकर पवित्रा ने कहा कि वो अभी इस पर ध्यान नहीं दे रही उन्हें अभी अपने परिवार की देख भाल करने और अपना करियर बनाने की जएदा जरूरत है वहीं पवित्रा ने एजाज के साथ अपने रिष्टे के बारे में भी बाते की पवित्रा ने अपने फैंस को लेकर कहा कि उन्हें उनकी और एजाज के फैसले का सपोर्ट करना चाहिए और जो कुछ भी होता है वो किसी कारण से ही होता है मैं अभी अपने कारियर और परिवार पर ध्यान देना चाहती हूँ पवितरा ने कहा कि उन्होंने अभी अभी अपने पिता को खोया है जो उनके लिए सबसे बड़ा सहारा थे पवितरा ने कहा कि उन्होंने बहुत कुछ खोया है वहीं अब बतादे कि ब्रेक अप की ख़वरों के बीच एजाज का भी एक पोस्ट वैरल हुआ था एजाज ने ITA Awards 2023 से एक वीडियो शेयर किया था जुनके फैन ने बनाया था और इसे शेयर कर एजाज ने फोटो पर इंस्पिरेशन लिखा था अब काफी समय से इसी ख़वरे चल रही है कि इनके बेच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा तो इनके ब्रेक अप के भी काफी चड़चे है